नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका affairscloud में। तो दोस्तों, भारतीय वायुसेना को इस समय सबसे बड़ी खबर hal के तरफ से मिली है। hal की तरफ से पहली बार ऐसे हथियार के बारे में घोषणा की गई है जिसे पीओके यानी कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर का नक्शा ही बदला जा सके और हो सकता है कि ये हथियार बहुत ही जल्द बना लिया जाए और इस हथियार के बनने के बाद अमेरिका से हमें अपाचे हेलीकॉप्टर की और ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए आपका समय न बर्बाद करते हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दरअसल दोस्तों, मैं यहाँ पर एक hal के फ्लाइंग टैंक और स्टेल्थ हेलीकॉप्टर की बात कर रहा हूँ और यह ऐसा हेलीकॉप्टर होगा जिसे ना ही रडार पकड़ पाएंगे और ना ही दुश्मनों की मिसाइलें इस फ्लाइंग टैंक को छू पाएंगी। hal एक ऐसे हथियार को बनाने जा रहा है जो भविष्य में लड़ी जाने वाली लड़ाइयों का रुख ही बदल कर रख देगा। आप सभी लोगों को पता है कि भारतीय वायुसेना अपाचे और एमआई जैसे हेलीकॉप्टर्स को अटैक हेलीकॉप्टर के रूप में उपयोग करती है, जिनमें से लगभग 22 अपाचे की संख्या है। वहीं आर्मी के लिए भी अपाचे हेलीकॉप्टर लेने पर विचार हो रहा है, लेकिन फिलहाल हेलीकॉप्टर्स की कीमतें आसमानों को छू रही हैं। इसी वजह से hal की तरफ से एक scale model को भारतीय वायुसेना के सामने पेश किया गया है और जो भारतीय सेना में इस्तेमाल होने वाले सभी हेलीकॉप्टर से अलग है और इस हेलीकॉप्टर को खास एडवांस अटैक हेलीकॉप्टर के तर्ज पर बनाया गया है और ये भारत का पहला हेलीकॉप्टर होगा जो खराब से खराब मौसम में भी कार्य करेगा। और इसकी स्ट्राइकिंग कैपेबिलिटीज़ के बारे में बात करते हुए कहा गया है कि ये भारत का उड़ता tank, long range ATGM missile और क्लस्टर बॉम्ब्स और 70 एमएम के हाइड्रो रॉकेट से भी लैस होगा और इसे रडार से बचाने के लिए डीआरडीओ से स्पेशल स्टेल्थ कोटिंग पेंट भी मंगाया जा रहा है और रात के मिशंस को अंजाम देने के लिए इसमें नाइट विजन सिस्टम का भी इस्तेमाल किया जाएगा ताकि दुश्मन को भनक लगे बिना दुश्मन पर सटीक प्रहार किया जा सके। अभी तक इसका फ़िलहाल scale model ही बनाया गया है और सबसे पहले इसे एयरफोर्स को दिखाया जाएगा। अगर वायुसेना को ये मॉडल पसंद आ रहा है तो इसे बनाने के लिए आगे मंत्रालय तक बातचीत शुरू की जाएगी। वहीं hal ने एक और हेलीकॉप्टर की पेशकश की है जो चिनूक जैसे भारी भरकम हेलीकॉप्टर्स को रिप्लेस करेगा, यानी कि hal ने हैवी लिफ्ट हेलीकॉप्टर को भी लेकर काम शुरू कर दिया है। hal ने IMRH यानी कि indianmultirolehelicopter के डिज़ाइन पर भी कार्य करना शुरू कर दिया है। वहीं इन हेलीकॉप्टर्स को एम आई सत्रह और अमेरिकन मेड चिनूक को रिप्लेस करने के लिए बनाया जा रहा है। ये भारत के पहले ऐसे हैवी हेलीकॉप्टर्स होंगे जो ट्रूप्स के अलावा दुश्मन के ठिकानों पर भी गोलीबारी करेंगे। hal के मुताबिक 30 M M rotary machine gun और कुछ एटीजीएम मिसाइल भी इसमें लगाई जाएंगी।
ये हेलीकॉप्टर तेरह टन का भारी भरकम होगा, मतलब ये हेलीकॉप्टर चिनूक हेलीकॉप्टर से भी ज़्यादा वजन अपने साथ ले जा सकता है। और hal का मानना है कि 2030 तक इसे सेना में शामिल कर लिया जाएगा। अगर यह अपने सभी मानकों पर खरा उतरता है तो भारत 24 टन का वजन उठाने वाले हैवी लिफ्ट हेलीकॉप्टर को बनाने की भी तैयारी करेगा। अब आप लोगों का क्या कहना है hal के इन हेलीकॉप्टर्स के बारे में कमेंट में ज़रूर बताएं। लाइक शेयर सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को दबाएं ताकि कोई भी वीडियो छूटे नहीं, सभी वीडियो आप तक पहुंचे। धन्यवाद।